दोस्तों, आज मैं दिखाने वाला हूँ ये जो आयरन होता है, ये बहुत वक्त ख़राब हो जाता है, नहीं चलता है, ज़्यादा हीट हो जाता है, रेड हो जाता है, मतलब ज़्यादा ओवर हीटिंग हो जाता है। आज मैं आपको इसका, इस चीज़ का सॉल्यूशन बताऊंगा। उससे पहले आपको क्या करना होगा, इसे खोल लेना पड़ेगा। इसका जो बीट है, इसका जो बीट है दोस्तों, इसे मैंने खोल लिया। चलिए दोस्तों, देख सकते हैं इसका बीट मैंने खोल लिया। और दोस्तों, आपको ये सोल्डरिंग जो आयरन है इसे ठीक करने से पहले आपका जो ये नॉब है इसे चेक करना पड़ेगा, ये जो पोर्ट है इसे चेक करना पड़ेगा कि ये ठीक है कि नहीं। चलिए दोस्तों, पहले इसे खोल लेते हैं। दोस्तों बेसिकली जो ये आयरन होता है ये 25 वाट का होता है और इसमें तीन नट होता है और ये बहुत ही चीपेस्ट आयरन है। मार्केट में आपको नब्बे रुपये से सौ रुपये के अंदर मिल जाता है। चलिए दोस्तों, चलिए दोस्तों देख सकते हैं इसको मैंने खोल लिया है। दोस्तों इसके अंदर कुछ वायर है जो खींचने से नहीं आता है, ये हमें खोलना पड़ेगा। ये इंडिकेटर है, ये जलता है, ये भी इसका ख़राब हो चुका है। चलिए और इसको हम देखेंगे, चेक करेंगे कि ये ठीक है कि नहीं। चलिए दोस्तों, पहले हम इसे खोल लेंगे। यहाँ पे सोल्डरिंग किया हुआ है। चलिए दोस्तों, ये हमने अलग कर लिया है। इसका काम हम दिखाएंगे कैसे ठीक करना है, कैसे ठीक होता है। और हमारे पास है ये वायर, देख सकते हैं दोस्तों, हमारे पास ये वायर है। इस वायर को हम चेक करेंगे। आप मैनुअली चेक कर सकते हैं या कॉन्टिन्यूटी टेस्टर से चेक कर सकते हैं कि वायर कहीं से कटा है क्या टूटा है कि नहीं। चलिए दोस्तों, ये तो आप जानते ही होंगे, इसलिए मैं ये नहीं दिखाऊंगी। पहले मैं आपको दिखाऊंगी ये सोल्डर सोल्डरिंग जो इसका जो हीटिंग था की जगह है, ये हीटिंग की जगह है। इतना सा जगह दोस्तों ये हीटिंग होता है, इतना सा जगह। तो ये हीटिंग ज़्यादा कम होने से क्या होता है दोस्तों, इस इसका जो ड्यूरेबिलिटी है ये ख़त्म हो जाता है। आप देख सकते हैं इसमें एक डायोड लगा हुआ है। चलिए दोस्तों, इसका डायोड जो है इसे खोल लेते हैं। चलिए दोस्तों, मैंने इसका डायोड जो है इसे खोल लिया है। अब हमारा जो ये Soldering iron है इसे हमने सेपरेशन कर लिया है। चलिए दोस्तों, अब इसको चेक करेंगे कि इसका जो अंदर का नाइक्रोम वायर है ये ठीक है कि नहीं। इसके लिए दोस्तों मैं मल्टीमीटर के यूज़ करूँगा। देख सकते हैं ये मेरा मल्टीमीटर है, ये मेरा मल्टीमीटर है। पहले हम इसका जो नाइक्रोम का वायर है इसे चेक करेंगे। आपको एक प्रॉब इधर लगाना है और दूसरा प्रॉब इधर।
देख सकते हैं दोस्तों, ये लगाने से इसका रीडिंग आ रहा है, मतलब ये जो वायर है ये कंप्लीट ठीक है, इसका पोजीशन जो है ठीक है। होगा कि ठीक है कि नहीं, ये दोनों तरफ से बढ़िया है, मतलब हमारा ये जो स्टिक है ये ठीक है। अब हम दोस्तों इसमें एक डायोड लगा हुआ हुआ होता है। दोस्तों डायोड किस लिए लगा हुआ होता है आपको ये बताते हैं। इसमें दोस्तों एसी करंट फ्लो होता है, इसमें इन दोनों टांगों पे हमें एसी करंट देना होता है, फिर भी ये चलेगा बिना डायोड के। लेकिन दोस्तों बिना डायोड के जो है ये जो स्टिक है ये ज़्यादा हीट हो जाएगा, पूरा लाल हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा गर्म हो जाता है, इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है कि ये ख़राब हो जाएगा। इसलिए इसमें एक डायोड लगा दिया जाता है ताकि आपका जो सर्किट है इसका वोल्टेज एक लिमिट में रहे और आपका जो ये इसका नाइक्रोम है ये ख़राब ना हो। चलिए दोस्तों आपको ये डायोड भी चेक करना है। आप तो जानते हैं दोस्तों डायोड चेक करने के लिए डायोड का एक सिरा से दूसरा सिरा में एक बार जो है वो दिखाता नहीं है और दूसरे सिरा में दिखाता है, मतलब एक तरफ से आपको वैल्यू दिखाएगा, दूसरी तरफ से वैल्यू नहीं दिखाएगा। चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं। डायोड आप चेक करना जानते हैं, इसमें बीप आ रहा है, मतलब ये जो डायोड है ये पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, ये डायोड पूरी तरह से ख़राब हो चुका है। तो हम ये डायोड को चेंज करेंगे। आपको आप कोई भी डायोड ले सकते हैं, फोर ज़ीरो ज़ीरो सेवन ये भी डायोड ले सकते हैं, मैं उससे थोड़ा बढ़िया डायोड लिया हूँ। चलिए दोस्तों देख सकते हैं इसका जो मान है ठीक है। और डायोड का एक तरफ आपको नम वैल्यू शो करेगा और दूसरा तरफ आपको वैल्यू शो नहीं करेगा। यही डायोड का अच्छा ही और ख़राब जो है उसका सिंबल है। एक तरफ से ये शो करता है, दूसरी तरफ से ये शो नहीं करता है। चलिए दोस्तों अब हम इसमें ये डायोड लगाएंगे। चलिए दोस्तों आप देख सकते हैं ये ख़राब वाला डायोड था और ये ठीक अच्छा डायोड है, ये अच्छा डायोड है दोस्तों, देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको दिखाएंगे डायोड कैसे लगाना है। दोस्तों इसमें ज़्यादा साफ नहीं है लेकिन थोड़ा सा है। इसका जो सफ़ेद लकीर है इस तरफ है, इसका भी इस तरफ है। आपको सफ़ेद लकीर जो है इसका जो नेगेटिव साइन है ऐसे लगाना है। सफ़ेद इधर है, ब्लैक इधर है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। आपको ऐसे लगाना है इसके साथ डायोड। ठीक है दोस्तों, आपको डायोड जो लगाना है इसके साथ लगाना है।
चलिए दोस्तों, मैंने इसके साथ ये जो डायोड है लगा दिया है। दोस्तों देख सकते हैं मैंने इसमें डायोड लगा दिया है और अच्छे से देखिए डायोड को आपको कैसे लगाना है। ये जो वाइट वाला है, ये वाइट वाला इस तरफ होना चाहिए और ये है ब्लैक वाला। गलती मत कीजिएगा दोस्तों, ये वाइट वाला है और ये ब्लैक वाला है। ये आपका जो पावर है थोड़ा सा कम कर देगा, इसलिए ये जो इसका अंदर इसके अंदर जो नाइक्रोम का हीटर है इसका ड्यूरेबिलिटी और बढ़ जाएगा। चलिए दोस्तों, अब हम इसमें वायर के कनेक्शन करेंगे। आपको वायर के जो कनेक्शन है उसे दिखा देते हैं। दोस्तों इसमें हमेशा प्लस आएगा, मतलब पॉजिटिव आएगा, इसमें नेगेटिव आएगा, ठीक है। इसमें से पॉजिटिव जाएगा और इसमें से नेगेटिव ओके नेगेटिव की तरफ आएगा। चलिए दोस्तों, पहले हम आपको सिंपली जोड़ के दिखा देते हैं। चलिए दोस्तों, आपको क्या करना है, अब ये जो वायर है ये वायर आपको लगाना है। देखिए दोस्तों, मैंने एक छोटा एक बड़ा काट के रखा है, ऐसे एक छोटा एक बड़ा, ताकि इसका जो एडजस्ट हो बढ़िया से हो। चलिए दोस्तों, पहले हम इसका जो वायर का कनेक्शन है इसे कर लेते हैं। और आपको एक चीज़ याद रखना होगा कि डायोड जिस तरफ है उसी तरफ आपको प्लस का कनेक्शन देना होगा, मतलब पॉजिटिव का कनेक्शन देना होगा, ताकि ये अच्छे से प्रॉपरली वर्क करे। और दोस्तों आप कोई भी डायोड लगा सकते हैं और डायोड के बीच में एक इंसुलेटर लगा दीजिए ताकि एक दूसरे से जुड़ ना जाए, कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और दोस्तों आप वायर अच्छे से लगाना और तो ये अच्छे से काम भी करेगा। और आप चाहे तो इसमें अर्थिंग के साथ भी लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, हमारा जो डायोड का कनेक्शन था वो हो गया। तो दोस्तों इसका साथ एक एलईडी जलता था, ये है इसका रजिस्टर, ये ख़राब हो चुका है, देख सकते हैं इसमें कुछ बचा नहीं है। तो आप 15 के से लेके 56 के से लेके 100 के का कोई भी क्वार्टर वाट का डायोड रजिस्टर यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये मैंने 57 के का जो रजिस्टर है उसको ही काम पे ले रहा हूँ ताकि ये अच्छे से काम करे और बढ़िया काम करे। चलिए दोस्तों, इसके साथ हम ये जो इसका जो एलईडी है ख़राब हो चुका था इसे जोड़ेंगे, देखते हैं ये कैसे काम करता है और कितना बढ़िया काम करता है। आप चाहे तो इसमें एलईडी भी लगा सकते हैं लाल कलर का।
देख सकते हैं दोस्तों, अब हम इसमें रजिस्टर लगाएंगे। मैंने ये 56 के का रजिस्टर लिया है। आपको ये जो रजिस्टर है ये डायोड के साथ लगाना है ऐसे। आप चाहे तो इसमें ऐसे भी लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा दोस्तों। आप चाहे तो कैसे भी इसके अंदर ये जो डायोड है ये लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं दिखाता हूँ। दोस्तों इसमें मैंने डायोड लगा दिया है। अब हम इसको थोड़ा सा मोड़ लेंगे ताकि इसका जो कनेक्शन है ये अच्छे से हो सके। देख सकते हैं दोस्तों। और ये रहा दोस्तों हमारा एलईडी, ये है हमारा एलईडी। अब हम इसके साथ ये कनेक्शन जोड़ेंगे। आपको ये जो रजिस्टर है दोनों के बीच में ये कनेक्शन जोड़ देना है दोस्तों। आप चाहे तो इसमें कोई भी एलईडी या कोई और भी एलईडी लगा सकते हैं। इसमें कोई और तरह के भी एलईडी आप चाहे तो लगा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। आपका जो काम है वो चल जाएगा और बढ़िया भी चलेगा। चलिए दोस्तों, ये कनेक्शन जो है ये दूसरे के साथ जोड़ देते हैं। चलिए दोस्तों, देख सकते हैं मैंने इसमें अलग से रजिस्टर लगा दिया है। और आपको ध्यान रखना होगा कि जहाँ पर डायोड लगा हुआ है वहीं पे आपका जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव कनेक्शन रहे। इसलिए आप ऐसे पिन का इस्तेमाल मत कीजिएगा। थ्री पिन जो होता तो होता है, थ्री पिन के इस्तेमाल कीजिएगा तो बढ़िया रहेगा, उसका उल्टा पुल्टा होने का कोई संभावना नहीं है। और यहाँ पे एक और ला, यहाँ पे एक और पिन होता है, उसमें आप अर्थिंग दे सकते हैं, बिना अर्थिंग की भी ये चल जाता है। और ये जो देख सकते हैं ये दोनों हमारा नेगेटिव पॉजिटिव है और ये जो है एक और पिन देख रहे हैं यहाँ पे, ये हमारा अर्थिंग है। आप चाहे तो इसमें थ्री पिन का कनेक्शन जोड़ सकते हैं, तो आपका जो ये Soldering iron का मॉड्यूल होगा ये बढ़िया चलेगा, बढ़िया काम करेगा और उल्टा पुल्टा होने का कोई प्रॉब्लम भी नहीं रहेगा। और अगर आप इसमें मार्क कर देते हो प्लस और पॉजिटिव और नेगेटिव तो ये बहुत ही बढ़िया चलेगा। दोस्तों इसको आप टेस्ट करके देखते हैं।
दोस्तों ये हमारा टू ट्वेंटी वोल्ट एसी है। अब हम इसमें मार्क करेंगे और आपको पॉजिटिव पॉजिटिव में डालना होगा और नेगेटिव नेगेटिव में ही डालना होगा। चलिए इसे ऑन करके देखते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया से काम कर रहा है और जल भी रहा है और ये हीट भी हो रहा है। और दोस्तों ये ख़राब होने का चांस भी नहीं रहेगा और आपका जो थर्मल इसका जो प्रोटेक्शन है ये ज़्यादा प्रोटेक्ट भी रहेगा और इसमें हीटिंग भी आ रहा है दोस्तों। दोस्तों ये बढ़िया हीट हो रहा है, ये बहुत ही हीट हो रहा है दोस्तों, बहुत ही हीट हो रहा है। चलिए दोस्तों ऐसे वीडियो पाने के लिए लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा दोस्तों, ताकि।